आपका मेरे किचन में स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मटन कीमा कलेजी। और ये मटन कीमा कलेजी बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही लजीज लगती है। रोटी, पराठा, चावल किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही अच्छी लगती है और ये बहुत ही आसानी से बनती है। तो जिस तरह से हम बनाएँगे, बिल्कुल उसी तरह से बनाइए तो ये बहुत टेस्टी बनेगी। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल को भी दबा लीजिए, जिससे मेरी आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया है करीब ढाई सौ ग्राम ये मटन कीमा है और कलेजी है। थोड़ी इसमें कलेजी है और इसको हम अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने दो बड़े चम्मच तेल गरम किया है और उसमें हमने दालचीनी का टुकड़ा डाला है और दो से तीन लौंग डाली है और तीन चार काली मिर्च और एक तेज़पत्ता डाला है। दो से तीन मिनट सेकंड फ्राई करने के बाद हम इसमें दो बड़े मीडियम साइज़ के प्याज डाल देंगे, जो हम इसे फ्राई कर तो अच्छे से हम इसे गोल्डन कर लेंगे। प्याज हमारे गोल्डन हो गए हैं। अब इसमें हम दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट डाल देंगे और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें हम नमक डालेंगे, आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिए। तो यहाँ पे हम डाल रहे हैं करीब डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, हल्दी पाउडर है, ये हमने वन फोर्थ चम्मच लिया है। धनिया पाउडर डालेंगे हम, ये हमने यहाँ पर डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर डाला है और करीब डेढ़ चम्मच ही हमने इसमें गरम मसाला पाउडर डाला है। आप ये सब डालकर अच्छे से भून लीजिए। देखिए बिल्कुल बहुत बढ़िया से भुन जाने चाहिए हमारे मसाले। मसाला भुनने के बाद हम इसमें टमाटर डाल देंगे और इसे भी हम कुछ सेकंड के लिए भून लेंगे। टमाटर हमारे थोड़े सॉफ्ट हो गए हैं तो अब हम इसमें कीमा और कलेजी डाल देंगे। ये हमने धोकर रख लिया था, अच्छे से आप साफ़ कर लीजिए इसे दो से तीन पानी से अच्छे से धो लीजिए, साफ़ कर लीजिए, तभी बनाएं। तो इसे हम अच्छे से चलाते हुए हमें भूनना है। इसे हमें भूनते हुए देखिए कितना बढ़िया भुन गया है। भूनते हुए हमें करीब 10 से 15 मिनट हो गए हैं। ये हम मीडियम फ्लेम पर भून रहे थे और इसे हमने अच्छे से भून लिया है। अब इसमें हमने एक गिलास पानी डाल दिया है। तो देखिए भूनिए बहुत अच्छे से और इसमें हम अब लीड लगाकर अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए हमने बना लिया है और ये बनने के बाद इस तरह से तैयार हुआ है। देखने में ये बहुत ही टेस्टी लग रहा है, आपको भी बहुत पसंद आएगा। तो अगर आपको पसंद आता है तो आप मेरे recipe को कमेंट करके बताइए कि कैसा बना है और इसे शेयर करना मत भूलिए, सभी के साथ शेयर कीजिए। तो आपका मेरे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक।